बूरिंग दियर स्टूरेंट्स, वेल्कम बैक टो बीबीवा नोलानी क्लाशे, तोड़े वी विल कंटीन आवर थर्ड चैप्र, दिरक्साइज 3.1 फॉर्म क्योसर नमबर थर्ड, इन लास्ट वीडियो वी डिसकस्ट अबाव वासम चैंजिज ऑफ हैंगल फॉर्म डिगरी म मेजर्स, डिगरी मेजर्स तू रेडियर मेजर्स, वो सब हमने लास्ट वीडियो में किया हो, जो कि एक एक्चुलियो में बेसिक इंट्रोडेक्शन है, ठीक है, अब हम आगे कहिरी करते हैं, कंटीनू करते हैं सिक साइज को 3.1 को फॉर्म क्योसर नमबर थर्ड, प्लीज ऊपन यूऑ बोक, क्विएसर क्डेक्शन के कहता है, ए कमपलीट 3.60 रुवॉॉच्ey रिवॉॉच्टे रिवॉॉच्टे लिवॉॉच्टे करता है कितनी? नमई तो एक सेकंड में कितने करेगा है तो एक बात देखिए कि यह जो revolution कर रहा है यह जितने भी revolution कर रहा है यह जब भी एक complete revolution करेगा 360 degree measures करता है है ना one complete revolution one complete revolution that equals to how many measures 360 degree या फिर हम यह कह सकते हैं टू पाई रेडियन कितना टू पाई रेडियन हमें आंसर पूछा कि थू हाव मैंनी रेडियन तो हमसी भी सी बात क्या लिखेंगे one revolution यानि one complete revolution one complete revolution takes how many degree of angle 2 पाई रेडियन कितने कर रहा है 360 revolution कर रहा है अब यह कहते है कि one second में बता ही आप तो one second में revolution कितने हो देखिया वह एक मिनट में कितने revolution कर रहा है 360 एक मिनट इक्वल चुश्टी सेकिंड तो 60 सेकिंड में कितने revolution इसके 360 तो वन सेकिंड में कितने होगा 360 डिवाइड बाई 60 इट मिन्स नॉर्मली 6 यहने कि one second is equal to how many revolution six revolutions कितने आएंगे six revolution तो बहुत सेकिंड में कितने revolution है six revolution तो एक सेकिंड में कितने revolution कि according कितना degree measure करेगा तो बहुत सेखिंड रिवॉल्यूशन कर रहे है एक revolution में कितना degree जा रहा है 2 पाई रेडियन वह एक revolution में कितना जा रहे है 2 पाई तो six revolution में कितना जाएगा से दिसी बात है से six multiply by 2 पाई रेडियन और एक सेकिंड में इससे वील ने कितने टान लिये कितने revolution किये सर्फ शिक्स रिवॉल्यूशन किये और वन इटान a complete revolution then it makes in radiant 2 पाई तो एक complete revolution में 2 पाई अगर इसका roundable है एंगल का तो six revolution में कितने होंगा multiply by six six into two that is 2 पाई that is 12 पाई 12 पाई रेडियन मेजर्स इन one second because the wheel contained in one second their total number of revolutions are six ठीक है next question number four find the degree measures of an angle क्या कह रहा है आप degree में आंसर बताई एंगल का substandard जो बना है at the center of a circle of radius 100 cm by an arc of length 22 cm use pi आपको pi भी दिया है फिर से वह कह रहा है कि एक central angle बताई ए किसमें degree measures में कब जब उस condition में किस condition में condition आपको दी है कि radius दी है उस circle की वो length of arc आपको दी है क्या कह रहे हैं find the degree measures of an angle substandard at the center of a circle of radius there is a circle right and its radius measures to be माल लेजिए ओवे इसकी radius है वो कितनी बेटा 100 cm and by an arc of length कोई arc of length है इसकी माल लेजिए कुछ भी है यहां से यहां तक की माल लेजिए सेंट्रल लेंगा थीटा बनेगा यह थीटा किसम में होते है बेटा रेडियम में लेंद कितनी दी आपको 22 cm क्या दी है 22 इसकी देट लेका टीटा है बेटा जया थीटा वाता है वेटा दे मिला बारा किसम वाइं लेंट हूं पान आर radius of the given circle and LR are in the same unit same units, मतलब यहन की dimension same होने चाहिए, किसकी L और आया की, और यह आपके पास basically formula है, it means theta in radian given as L upon R theta किसमे आपका, radian में है then this theta equals to this theta equals to L length of R 22 upon R 100 and that is what in radian, because that should be an angle और यह angle किसमे आपका, radian में है and ज़र वी है, just to equate this radian into degree measures, तो आपका पता है कि pi radian जो होता है, that is 180 degree then 1 degree equals to 1 radian equals to 180 upon pi यह है आपका अब आए पास radian में है एक radian ही होता है, तो इतना radian कितना होगा? सिद्धी सी बात है 22 by 100 radian that equals to what? 180 upon pi into 22 by 100 and that complete in लिखा है, use pi 22 by 7 then 180 upon 22 by 7 था वो 7 यहां आगया बेटा, यह 22 यह है, इसके डिवाइड में क्या था? 100 and that is degree मैंने क्या क्या, इस pi को लिखा 22 by 7 यह आपका है, 22 से 22 कैंसल, 10 से 10 कैंसल, then 18 into 7 upon 10, ठीक है? 2 से 5, 2 से 9, 9 सेवन जा, 63 by 5 डिगरी, इसका अनसर हम यहां लिखेंगे, 63 by 5 and that complete in degree अब degree के cases में हम कभी facts and answer को नहीं छोड़ सकते, क्या आएगा? 5 से डिवाइड करेंगे, 5 से करेंगे तो यहां जागा 12, 5 जा 60, 12, 5 जा 60, 3 कैंसल बसता है, डिमेंडर बसता है, 3 by 5 डिगरी, हम इसको कैसे लिख सकते हैं? हम इसको लिख सकते हैं, 12 degree plus 3 by 5 degree, change degree into minute, multiply by beta 60, change in minute, क्या जाएगा यहां से? 12 degree plus 12, 560, 36 minute, तो क्या जाएगा ही? 12 degree, 36 minute, यह एंगल आया आपका degree majors में, question number 4 and it's 3.1, question number 4, 12 degree and 36 minute, ठीक है? ऐसे आपको convert करना है, question number 5 आपका, इन्हे circle of diameter, एक circle है, जिसका diameter आपको दिया है, length of code दिया है आपको, आपके बार arc नहीं है, आपके पस, आपने 10th में length of code, major arc, minor arc, major sector, minor sector, segment, सब देखें, तो उन से related कुछ questions हैं, कि diagramatically अगर आपको समझी में आगए, तो theoretically के लिए आप उसको approach कर सकते हैं, इन्हे circle of diameter, एक circle है, जिसका diameter है बेटा 40, कितना है, 40, ये, तो सिदी से बात है, इसकी radius जो हो जाएगी, वो कितनी हो जाएगी, 20 cm, right, एक और दिया है, इसमे, length of code, एक code है, जिसकी length भी कितनी दिये, 20 cm, माल लेजी ये कोई code है, इसकी length भी कितनी है, 20 cm, ये circle है, इसके पास कोई radius है, कोई भी radius होगी, हमें उससे कोई मतलब नहीं है, हमने लिख दी वहाँ पर, कि radius कितनी है, 20, circle का center है, माल लेजी, ठीक है, ओपे, A, B क्या है, कोई code है, चलिए, क्या कहता है, find the length of the minor arc of the core, तो minor arc कौन सी होगी, ये ही तो होगी, minor arc, जो A, B, arc है, that is called, the minor arc, इसकी length बतानी है, आपको, तो इसकी length का बाए, जब मार पास central angle हो, क्योंकि तो theta होता है, बेटा, वो क्या होता है, L upon R, और ये theta जो होता है, कि इसमें होता है, radian में, अगर मैं इसको इससे join करूँ, इसको इससे join करूँ, क्या ये radius नहीं है, circle की, और radius कितनी है, 22, 22, in this triangle, O, A, B क्या है, बेटा, एक triangle तो है, question number 5 में क्या है, N triangle O, A, B, दिखरी कहीं आपको, O, A, B, कैसी है, is N, equilateral triangle, कैसी है, equilateral, and all the angles are made just to be equal, and they concerned as, 60 degree, इसका मतलब तो central angle है, देखें न, आप, ये radius हो गई, बढ़ी कुछ इस तरह का तो diagram आया, कि एक radius यह है, एक radius यह, एक radius यह, length of arc की है, तो ये तो बताने हैं आपको, ये theta आपके पास given हो, और radius दिये, ये तो ये नहीं युटाल सकते, radius हमारे पास given है, theta किस में है, degree में ज़स में, change in radian, theta equal to, आपको कितना दिया है, 60 degree दिया है, आपको ये पता है, कि pi radian कितना होता है, 180 degree, then 1 degree equals to what, pi by 180, radian, pi by 180, radian, तो तो theta आपको कितना दिया है, 60 degree, क्या करेंगे, 1 degree equal to कितना होता है, 1 degree, pi by 180, तो 60 से और multiply कर दूँ, किस में आ जाएगे, radian में, that is how much, pi by 3 radian, we know, क्या, जो theta होता है, वो कितना होता है, l, y, r, radian में होता है एंगल, ये l, आपको find करने, radius आपको दिये, theta कितना है, pi by 3, equals to l, find करने, r, 20, then what is l, divide में है, multiply में जाएगा, pi by 3 into 20, l, किस में आएगे, centimeter में, dimensions जो दिये हैं, सारी centimeter में तो दिये, क्या हो जाएगा, use pi लिखा कहीं इसमें, नहीं, लिखा था मुसको use कर लेंगे, pi कितना है, तो 22 by 7, उडियो 20 है, और यह 3 है, तो कितना हो जाएगा 22, 4, 4, 0, आप उन 7, 3, 0, divide करो, answer लेंगे, यह आपकी इस case में क्या हो जाएगी बैटा, length of arc हो जाएगी, ठीक है, next, question number 6, if in two circles, दो circles है, arc of the same length, कोई arc है, जिसकी length same है, ठीक है, sub-centered at 60 degree and 75 degree at the center, find the ratio of their radii, आप उस circle में, दोनों circle में, जो radii होंगी, उनका ratio बताएग, मतलब length of arc same है, एक circle मालेजी ऐसा है, दूसरा ऐसा है, ठीक है, तो इसमें कोई radius इसकी मालेजी आर्वन है, oe लेलू इसको, इसको मैं o dash, e dash लेलू और इसकी radius को लेलू मार टू, length of arc same है, length of arc क्या है, same है, इस case में theta 1 इसने यहाँ बनाया, इस case में इसने वेटा theta 2 यहाँ पर बनाया, theta 1, जो आपका angle है, 60 degree, और यह कितना है वेटा, 75 degree, length क्या है, same है, length of arc क्या है, same, तो इस case में जो आपका theta 1 होगा, वो कितना होगा, L upon R1, क्योंकि L same है, theta किसमें रहना आपका, radian में, और इस case में तो theta 2 होगा, वो भी क्या होना आपका, L upon R2, इस case में theta क्या रहना है, radian में रहना है, ठीक है, आपको ratio चाहिए, देखें यहाँ से, L क्या होगा, theta 1 into R1, cross multiply, यहाँ से भी L क्या होगा, theta 2 into R2, मैं first और second को equal कर सकता हूँ, क्यों कर सकता हूँ, यह कर सकता हूँ कि दोनों की length of R के equal है, तो जब first और second को equal करूँ, क्या हैगा मेरे पास, theta 1 R1 equals to what, theta 2 R2, अब बात किया कि theta जो major's है, मेरे पास वो degree में है, 60 degree है एक तो, theta 1 कितना है, 60 degree और theta 2 कितना है, बेटा, 75 degree, आप उनको change करके देखना, the radian major's में, तो यह ताज आपका, अभी भी निकाला था हमने, क्या है था, pi by 3 radian, और यह आजाएगा बेटा, 3 pi by 4 radian, 3 pi by 4 radian, या फिर आप एक change कर दें इसको, change करके अगर करना चाहें, 75 है, क्या करेंगे, pi by 180 से multiply करेंगे, तो 5 से 15, 5 से 36, 3 से 5, 3 से 6, तो क्या हैगा, 5 pi by 6, लेकिन 5 pi by 6 अगर आप देखना चाहें, अपने 5 से क्या है न, 3, 3 5 जा, और 3 से करेंगे तो 12 आएगा है, 12, ठीक है, तो यह आपका थेटा 1 आगया, किसमे रेडियन मेजर मेरी कितना आगया बेटा, थेटा 2, वैल्यू पूट कीजिए, थेटा 1, यह रहा, pi by 3 into r1, और वो रहेगा आपका 5 by 12, r2, pi से pi, 3 4 जा, तो आप यहाँ बेज़ दीजिजिसको, r1 upon r2, 5 by 4, वाट इस रेशियो रेडियो फिस टू सेर्किल्स आर, क्वेशन नमबर 6, एक्सराइज 3.1, 3.1 का क्वेशन नमबर 6, 5 रेशियो 4, ठीक है, अधा लास्ट क्वेशन, find the angle in radian through which a pendulum swing, यह कोई pendulum है, ठीक है, यह बटा swing करता है इसे, यह से swing करता है, तो length of arc कहीं न कहीं डिराइब कर रहा ही, यह इसकी radius हो जाएगी, यह कंप्लेट गुणा होगी तो यह circle बनता है, central angle कैसे बनेगा, यह बना central angle, ठीक है, तो आपको हर बार यह center angle बताना है, इस case में आपके पास length of arc तो आपको दी है, of its length, arc आपको length यह 20, 10 cm, radius कितनी दी वेटा आपको 75, तो एक case में radius यह लेना, L यह लेना, theta क्या होता है, L upon R, और आपको radian में जर किसमें पूछा है, रेडियन में पूछा, direct answer है, फिर एक case में radius यही रहेगी, L change हो जाएगी कितनी 15, फिर last case में L आपकी 21 हो जाएगी, L आपकी 75 ही है, radius तो L 21 हो जाती है, मतलब हर case में radius सेम है, बट L जो है length of arc, वो change हो जाती है, तो आपको radian measures करना है, थीटा आपको निकालना है, थीटा is given by L upon हो नहीं हो जाती है, simple सा logic है, तो यह आपकी complete exercise 3.1 complete होती है, in the next video, we will continue our third chapter, from exercise 3.2, तब ते के लिए आप इंक examples को, और इंक questions को ध्यान से देखे, thank you, have a nice day,